Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं लेकर आई हूँ badam shake की रेसिपी, जो कि बाज़ार से भी अच्छा badam shake हम घर पे ही बना के तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए badam shake बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक लीटर दूध ले लिया है और ये फुल फैट मिल्क है। तो अभी इसको थोड़ा सा हम चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। तो दूध में बॉयल आ जाने देते हैं, तब तक हम इसकी दूसरी तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे एक जार ले लिया है हमने और यहाँ पे मैंने पंद्रह से बीस बादाम गर्म पानी में आधा घंटा पहले भिगो के रख दिए थे और उसको छील के अभी इसका मैं पेस्ट बना लूँगी। और साथ में हमने फ्लेवर के लिए लिए हैं यहाँ पे तीन चार हरी इलायची। तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल के और इसको मैं पीस लूँगी। तो इसको हमने पीस के एक साइड रख देंगे। और अभी यहाँ पे मैंने ये देखिए एक कटोरी दूध ले लिया है। ये ठंडा दूध है, गर्म दूध में से मैंने ये नहीं निकाला, पहले ही बचा लिया था। तो अभी इसमें हम डालेंगे ये देखिए कस्टर्ड। तो ये वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड है, बाज़ार में आराम से आसानी से मिल जाता है किराने की शॉप पे। तो यहाँ पे इसको हम, ये मैंने निकाल लिया है कस्टर्ड और अभी इसमें मैं दो से ढाई चम्मच डाल दूँगी। तो ये देखिए दो चम्मच डाल दिया और ज़रा सा और बचा है तो ये भी मैं इसमें डाल दूँगी। और इसके साथ में दूसरी चीज़ हमने ले लेनी है कॉर्नफ्लोर। तो ये भी राशन की दुकान पे ईजिली मिल जाता है। आप चाहो तो एक ही चीज़ से बना सकते हो, चाहे आप कस्टर्ड से बना लो या कॉर्नफ्लोर से बना लो। लेकिन बाज़ार वाले क्या करते हैं कि दोनों चीज़ें मिक्स करते हैं, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो ये भी मैंने दो चम्मच से ढाई चम्मच तक डाल दिया है इसमें और अभी इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो कस्टर्ड को हम हमेशा ठंडे दूध या पानी में मिक्स करते हैं। तो अगर आपके पास दूध नहीं है, आप इसको ठंडे पानी में मिक्स कर लीजिए, नॉर्मल वाटर, तो उसमें आप मिक्स कर सकते हो। तो ये देखिए यहाँ पे दूध हमारा बॉयल हो रहा है। तो जब तक दूध हमारा बॉयल हो रहा था, हमने सारी तैयारी करके रख ली है। तो अभी इसको चला लेते हैं अच्छे से। दूध को थोड़ा सा हमें गाढ़ा करना है, पकाना है। तो अभी इसमें हम शुगर ऐड कर देते हैं। यहाँ पे मैं एक कप चीनी इसमें ऐड कर दूँगी। आप ही मान के चलिए डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम तक चीनी इसमें हम ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से चीनी के घुलने तक हम इसको पकाएंगे, जिससे दूध भी हमारा और गाढ़ा हो जाएगा। तो इसको हमें लगातार चलाना है। एकदम फुल फैट मिल्क है, अच्छे से इसमें मलाई गाढ़ा दूध है। तो इसको हमें लगातार चलाते रहना है, जिससे दूध हमारा ऊपर ना निकल जाए। तो दूध हमारा यहाँ पे गाढ़ा हो चुका है। अभी जो हमने custard powder घोल के रखा हुआ है, ये देखिए एक बार इसको मैं इस तरह से और मिक्स कर लूँगी, क्योंकि कस्टर्ड बहुत जल्दी नीचे जम जाता है। तो अभी हम इसमें ऐड करेंगे। तो हमें क्या करना है, एक हाथ से हम चम्मच से चलाते रहेंगे और दूसरे हाथ से कस्टर्ड डालते रहेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैं एक हाथ से चम्मच से चला रही हूँ और कस्टर्ड डाल रही हूँ। तो इसको हमें धीरे धीरे इसी तरह से मिक्स करते जाना है। तो सारा मैंने इसमें डाल दिया और इसको हम अच्छे से अभी लगातार चलाएंगे, क्योंकि कस्टर्ड और कॉर्नफ्लोर डालने से ये बहुत जल्दी गाढ़ा होने लगता है दूध। तो ये देखिए ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा होने लगा है। तो इसे डाल के हमें दो तीन मिनट तक पकाना है।
तो ये देखिए, दूध हमारा यहाँ पे कितना गाढ़ा हो चुका है और बहुत ही अच्छा इसमें कलर आया है। तो अभी मैंने इसमें बादाम डाल दिए हैं। बादाम कट करके आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हो, बादाम, पिस्ता। तो यहाँ पे मैंने बादाम काट के डाल दिए हैं और जितना गाढ़ा हमें चाहिए, ये देखिए गाढ़ा हो चुका है अभी। तो यहाँ पे मैं गैस ऑफ़ कर दूँगी और इसको हम ठंडा कर लेंगे और ठंडा करके दो घंटे के लिए इसको फ्रिज में रख देंगे, जिससे badam shake हमारा बहुत ही अच्छा चिल्ड हो जाए, ठंडा ठंडा एकदम जब हम सर्व करेंगे तो इसको दो घंटे के लिए हम अभी फ्रिज में रख देंगे। तो ये देखिए दो घंटे के बाद में मैं इसको आपको दिखा रही हूँ, ये और भी ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है, क्योंकि custard powder डालने से ये जितना पतला हम रखते हैं, ठंडा करने के बाद ये थोड़ा सा और भी ज़्यादा थिक हो जाता है। तो अभी हम गिलास में सर्व कर लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया देख के इसको ठंडा ठंडा चिल्ड एकदम बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो अभी ऊपर से इसमें थोड़ा सा बादाम मैं कट करके डाल दूँगी। ऊपर से आप किसी भी चीज़ से, किसी भी ड्राई फ्रूट से इसको सजा सकते हो। तो अभी थोड़ा सा हमने इसमें बारीक बारीक बादाम कट करके डाल दिया है और थोड़ा सा इसमें और ज़्यादा अच्छा कलर लाने के लिए इसमें हम डाल देंगे टूटी फ्रूटी जो बाज़ार में मिलती है। तो ये देखिए ऊपर से मैंने टूटी फ्रूटी डाल दी और कितना बढ़िया badam shake बनके हमारा तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि कितने कम टाइम में हमने बाज़ार से भी ज़्यादा अच्छा badam shake बना के घर पे तैयार किया है। तो फ्रेंड्स आप भी बनाइए, एंजॉय कीजिए। और फ्रेंड्स रेसिपी अच्छी लगी है तो रेसिपी को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। Thanks for watching.